नमस्कार, TV9 Punjab हरियाणा हिमाचल देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ सिमरन कौर। Evening news live में आपका स्वागत है। पंजाबी गायक सिद्धू मूसेवाला ਦੇ ਕਤਲ ਨੂੰ 1 ਸਾਲ ਹੋ ਗਿਆ। ਅੱਜ ਯਾਨੀ ਕਿ ਸੋਮਵਾਰ ਨੂੰ ਮੂਸੇਵਾਲਾ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਬਰਸੀ ਸੀ ਔਰ ਇਸ ਮੌਕੇ ਉੱਤੇ ਮੂਸੇਵਾਲਾ ਦਾ ਪਰਿਵਾਰ ਅਤੇ ਚਾਹਣ ਵਾਲੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਸਿੱਧੂ ਦੀ ਹੱਤਿਆ ਦੇ ਮਾਮਲੇ 'ਚ 25 ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਵੀ ਕਰ ਚੁੱਕੀ ਹੈ।कुल 34 ਆਰੋਪੀ ਨਾਮਜ਼ਦ ਨੇ। ਮੂਸੇਵਾਲਾ ਦਾ ਕਤਲ ਦਾ ਮਾਸਟਰਮਾਈਂਡ ਲਾਰੈਂਸ ਬਿਸ਼ਨੋਈ ਅਤੇ ਗੋਲਡੀ ਬਰਾੜ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਲਾਰੈਂਸ ਬਿਸ਼ਨੋਈ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ ਹੈ, ਪਰ ਗੋਲਡੀ ਬਰਾੜ ਅਜੇ ਤੱਕ ਫਰਾਰ ਹੈ। ਪੰਜਾਬ ਕਾਂਗਰਸ ਨੇਤਾ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਦਿੱਲੀ ਦੌਰੇ ਤੇ ਨੇ। ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਾਂਗਰਸ ਪ੍ਰਧਾਨ ਖੜਗੇ ਅਤੇ ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕੀਤੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਗੋਪਨੀय ਦੱਸਿਆ ਇਸ ਮੁਲਾਕਾਤ ਨੂੰ, ਪਰ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਨਾਲ ਗਠਬੰਧਨ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪ੍ਰਤੀਕਿਰਿਆ ਦਿੰਦੇ ਹੋਏ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜੇਕਰ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਨਾਲ ਵਿਚਾਰਕ ਮਤਭੇਦ ਨੇ ਤਾਂ 2024 'ਚ ਗਠਬੰਧਨ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ।
देखिए, देखिए, एक बात आप समझ लीजिए कि विचारिक मतभेद जहां हो वहां अलायंस नहीं होती गुरु, समझे नहीं? तो इस बात पे मैं बहुत साफ हूं कि मेरी लड़ाई सत्य के पथ की है। जहां द्वंद्व होता है मैं सत्य के रास्ते पे चढ़ता हूं और वहीं चलता हूं। When in doubt, I walk straight and I do not compromise on moral.
UN ਦੇ ਟੌਪ 10 ਗੈਂਗਸਟਰਾਂ 'ਚ ਸ਼ਾਮਲ ਅਮਰਪ੍ਰੀਤ ਸਮਰਾ ਉਰਫ ਚੱਕੀ ਦੀ ਗੋਲੀਆਂ ਮਾਰ ਕੇ ਹੱਤਿਆ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਗਈ। ਅਮਰਪ੍ਰੀਤ ਵੈਂਕੂਵਰ 'ਚ ਇੱਕ ਵਿਆਹ 'ਚ ਹਿੱਸਾ ਲੈਣ ਲਈ ਪਹੁੰਚਿਆ ਸੀ। ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਰਾਤ ਨੂੰ ਡਿਨਰ ਅਤੇ ਡਾਂਸ ਦੇ ਬਾਅਦ ਜਿੱਦਾਂ ਹੀ ਸਮਾਰੋਹ ਫਰਾਂਸਵੀ ਹਾਲ ਦੇ ਬਾਹਰ ਉਹ ਨਿਕਲਿਆ ਤੇ ਬ੍ਰਦਰਜ਼ ਕੀਪਰਜ਼ ਗਰੁੱਪ ਦੇ ਗੁਰਗਿਆਂ ਨੇ ਤਾਬੜਤੋੜ ਗੋਲੀਆਂ ਵਰਾ ਦਿੱਤੀਆਂ। ਘਟਨਾ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਸਮੇਂ ਅਨੁਸਾਰ ਰਾਤ ਨੂੰ ਲਗਭਗ 1:30 ਵਜੇ ਦੀ ਹੈ। ਦੱਸਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਅਮਰਪ੍ਰੀਤ ਆਪਣੇ ਭਰਾ ਰਵਿੰਦਰ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਵਿਆਹ ਸਮਾਰੋਹ 'ਚ ਪਹੁੰਚਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ। राजधानी दिल्ली के शाहबाद डेयरी इलाके में नाबालिग लड़की साक्षी की हत्या कर दी गई। वारदात को अंजाम देने वाले लड़के की पहचान साहिल के रूप में हुई है, जिसे उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर से गिरफ्तार किया गया। इस मर्डर का सनसनीखेज सीसीटीवी फुटेज भी सामने आया, जिसमें साहिल नाम का लड़का धारदार हथियार और पत्थर से साक्षी के ऊपर हमला कर रहा है। बताया जा रहा है करीब 20 से ज्यादा बार साक्षी पर प्रहार किया गया था।
मत आना। फिर मेरे दिमाग में आया कि नहीं जी, जी माना हमने घरवाली को बुला के बाहर निकल कर देखो, देखी तो बड़ी भीड़ भाड़ लगी थी। फिर सर जी आए, बोले चलो घरवाली को ले गए, तो वहाँ से उसने फोन की मेरे को, बोली ये तो मर गई, आके देखो। तो मैं गया तो पहचाना कि हाँ भाई मेरी बेटी।
कैसी हालत थी जब आपने देखा वहाँ पर?
मैम उसकी बहुत बुरी हालत थी मैम, उसके जो है पेट में इतने चक्कू मारे थे, सारी अतड़ी पतड़ी बाहर थी और पत्थर सर के चार टुकड़े हो गए थे मैम।
अच्छा, फिर आपने पुलिस को फोन किया?
नहीं मैम, पुलिस तो पहले आ चुकी थी। हाँ, पुलिस वालों ने हमारी घरवाली को ले गया से।
जी, तो आ, क्या था मतलब जो दोस्त बताई जा रही है साहिल को जानती थी, तो क्या आपको पता था साहिल के बारे में?
नहीं मैम, मुझे कुछ नहीं पता था साहिल के बारे में।
जी, कि बताया जा रहा है उसकी दोस्ती थी उसके साथ, उसको जानती थी, झगड़ा हुआ था दोनों के बीच में।
मैम क्या पता क्या हुआ था, लेकिन ये बारे में मुझे नहीं पता था झगड़ा हुआ था या दोस्ती थी या क्या था, ये मैम मुझे नहीं पता था।
हम्म।
ना मैंने कभी सुना था, ना उसकी किसी सहेलियों से, ना कभी आते जाते उसको कोई लड़के की छेड़छाड़ मैंने देखा।
हम्म।
कभी साथ में बाजार बाजार ले जाते थे, चल बेटा क्या खाना पीना है, तो ऐसी कोई हमने नहीं देखा कि कोई हरकत कोई लड़का करता हो या उसने कभी ऐसा मुझे दिखी हो, तो ऐसा तो मुझे नहीं था मैम।
हम्म। हम्म।
लेकिन कल जो है जब मुझे पता लगा, मैं वहाँ गया तो पूछताछ होने लगी, तो भाई उनकी एक सहेली थी, वो कहने लगी कि उसकी वो दोस्ती थी क्या थी ऐसा, लेकिन मुझे नहीं पता था मैम।
जी, कहा।
नाबालिग लड़की के मर्डर के मामले में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कानून व्यवस्था को लेकर दिल्ली के एलजी पर हमला बोला। उन्होंने कहा कि दिल्ली में खुलेआम एक नाबालिग बच्ची की बेरहमी से हत्या कर दी जाती है, ये बेहद दुखद और दुर्भाग्यपूर्ण है। अपराधी बेखौफ हो गए हैं, पुलिस का कोई डर नहीं है। आगे उन्होंने कहा कि एलजी साहब, कानून व्यवस्था आपकी जिम्मेदारी है, कुछ कीजिए। दिल्ली के लोगों की सुरक्षा सबसे महत्वपूर्ण है। दिल्ली की शिक्षा मंत्री आतिशी ने रिठाला में एक सरकारी स्कूल की नई बिल्डिंग का उद्घाटन किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि अगर हम भारत को दुनिया में नंबर वन बनाना चाहते हैं तो ये तभी संभव है जब हर बच्चे को अच्छी शिक्षा मिलेगी। अमेरिका हो, फ्रांस, जर्मनी, कनाडा, सभी ने सरकारी शिक्षा को दुरुस्त किया है। उन्होंने कहा कि अरविंद केजरीवाल और मनीष सिसोदिया ने भारत को नंबर वन बनाने की तरफ अहम कदम उठाया है।
सपना कि हर बच्चे को अच्छी शिक्षा मिले, ये सिर्फ एक सपना इसलिए नहीं है कि एक गरीब बच्चे को अच्छा मौका मिले, ये देश के लिए एक सपना है। अगर हम भारत को दुनिया का नंबर वन देश बनाना चाहते हैं तो वो तभी संभव है जब हम इस देश के हर बच्चे को बेहतरीन से बेहतरीन शिक्षा का अवसर दे पाएंगे। आज जिन सब देशों को हम दुनिया में आगे मानते हैं, चाहे वो अमेरिका हो, चाहे वो इंग्लैंड हो, चाहे वो फ्रांस हो, जर्मनी हो, कनाडा हो, ये वही देश हैं जिन्होंने बेहतरीन से बेहतरीन सरकारी स्कूलों में अपने बच्चों को पढ़ाया है, बच्चों को शानदार शिक्षा के अवसर दिए हैं। तो आज जो दिल्ली में हो रहा है, जो दिल्ली में ये शिक्षा क्रांति आई है, ये ना सिर्फ दिल्ली के बच्चों को एक बेहतरीन भविष्य दे रही है, ये भारत को दुनिया का नंबर वन देश बनाने के लिए एक अहम कदम है जो अरविंद केजरीवाल जी और मनीष सिसोदिया जी ने रखा है।
हिमाचल में डॉक्टरों को दिए जाने वाले एनपीए यानी कि नॉन प्रैक्टिस अलाउंस को सरकार ने वापस ले लिया है, जिसके बाद लगातार डॉक्टर धरना कर रहे हैं। इसी कड़ी में हिमाचल प्रदेश मेडिकल ऑफिसर एसोसिएशन ने एनपीए बहाल नहीं होने तक स्ट्राइक जारी रखने का निर्णय लिया। बता दें कि डॉक्टरों को बेसिक सैलरी का 20% एनपीए मिलता था, लेकिन सुक्खू सरकार ने राज्य की वित्तीय हालत को देखते हुए इसे बंद करने का निर्णय लिया। हालांकि इसको लेकर हिमाचल के स्वास्थ्य मंत्री धनीराम शांडिल ने मीटिंग भी की थी, लेकिन कोई समाधान नहीं निकल सका।
पीडीपी प्रमुख महबूबा मुफ्ती ने एक बार फिर से जम्मू कश्मीर के अलगाववादी नेता यासीन मलिक का समर्थन किया है। शनिवार यानी कि 27 तारीख को उन्होंने ट्वीट किया और लिखा कि यासीन मलिक जैसे राजनीतिक कैदी के मामले में समीक्षा और पुनर्विचार किया जाना चाहिए। उनकी तरफ से जोर देकर कहा गया कि इस देश में जब पीएम की हत्या करने वालों को माफ किया जा सकता है तो ऐसे में यासीन मलिक की सजा का रिव्यू भी होना चाहिए। बता दें कि आज दिल्ली हाईकोर्ट में कश्मीरी अलगाववादी नेता यासीन मलिक के लिए मौत की सजा की मांग वाली एनआईए की याचिका पर सुनवाई हुई। अमृतसर में बीएसएफ के जवानों ने रविवार रात को एक बार फिर से सीमांत गांव धनोई खुर्द के पास पाकिस्तान की ओर से घुसे ड्रोन को मार गिराया। बीएसएफ ने खेत में सर्च के दौरान हेरोइन की कंसाइनमेंट के साथ लोहे का रिंग बरामद किया। जवानों ने बरामद पैकेट के अंदर से दो किलो सात सौ ग्राम हेरोइन बरामद की और इससे पहले शनिवार रात को बीएसएफ ने धनोई खुर्द गांव के बाहर खेतों में एक पाकिस्तानी ड्रोन को मार गिराने के बाद तीन किलो चार सौ ग्राम हेरोइन के साथ एक तस्कर को भी काबू किया था।
क्वार्टर अमृतसर के अंतर्गत 22 बटालियन की एक बीओपी पुलमरान की जो डेप्थ पार्टी थी, उन्होंने एक ड्रोन को जो कि पाकिस्तान से इंडिया की तरफ आ रहा था उसकी आवाज़ सुनी और उन्होंने उस पर फायर किया और नीचे आते हुए ड्रोन का उन्होंने पीछा कर उस ड्रोन को रिकवर किया, जो कि बाद में देखने में पता लगा कि वो क्वाडकॉप्टर था, डीजेआई मैट्रिस आरटी।
मौसम विभाग ने जम्मू कश्मीर के कई इलाकों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग के अनुसार अनंतनाग, बडगांव, बांडीपोरा, बारामूला, डोडा, गांदरबल, कुलगाम, कुपवाड़ा, पुलवामा, पुंछ, रामबन, शोपियां और श्रीनगर जिलों में आज रात के लिए भारी बारिश का अलर्ट जारी कर दिया गया है। तो Evening news live में फिलहाल इतना ही। अपने राज्य की हर खबर पर नजर बनाए रखने के लिए सब्सक्राइब करें टीवी नाइन का डिजिटल नेटवर्क। नमस्कार।